दस सीटों पर चुनाव होना, अभी हमने छः पे ही तो प्रत्याशी घोषित किए हैं। कांग्रेस को हिस्सेदारी देंगे, सम्मानजनक देंगे, जितनी देनी चाहिए उतनी देंगे। ऐसा तो हमने लोकसभा में भी किया था।
लेकिन कांग्रेस कह रही है कि हमसे डिस्कशन ही नहीं करा छह उम्मीदवार उतारने से पहले।
नहीं, हम अपनी सीटों पर उनसे डिस्कशन क्यों करें? जिन सीटों पर हमारे विधायक थे और जो हमारी सीट हैं उन पर डिस्कशन क्यों करें?
तो कौन सी सीटें दे रहे हैं कांग्रेस को?
ये तो हमने लोकसभा में भी पहले सूची जारी कर दी थी और बाद में हमने उन्हें सीट दी थी।
मैं मैं सीटों के नाम नहीं पूछ रहा, नंबर पूछ रहा हूं, कितनी सीटें दे रहे हैं कांग्रेस को?
नहीं नहीं नहीं, ना तो मैं नाम बता सकता हूँ ना नंबर, लेकिन उन्हें सम्मानजनक सीटें देंगे। लेकिन अभी बीजेपी के प्रवक्ता सुधांशु त्रिवेदी जी गिनवा रहे थे कि कितने ओबीसी मंत्री बनाए, कितने मुख्यमंत्री बनाए, कितने गवर्नर बनाए। आज जो शोषित समाज के महानायक मान्यवर काशीराम की पुण्यतिथि है और उनकी एक बहुत फेमस किताब है, बहुत पढ़ी जाती है, चमचा युग। सुधांशु त्रिवेदी जी को वो ज़रूर पढ़नी चाहिए अगर ना पढ़ी हो तो। वैसा तो वो पढ़ने वाले व्यक्ति हैं, काफ़ी पढ़ते लिखते हैं, अध्ययन करते हैं। उसमें उन्होंने यही कहा है कि किसी समाज से एक व्यक्ति को उठा के किसी सीट पर बैठा देना और उससे अपनी चमचागिरी कराए जाना, ये ये समाज को ताकत देने वाला नहीं होता। सवाल ये आपने कौन मुख्यमंत्री बनाया, किस चमचे को मुख्यमंत्री बना दिया, ये महत्वपूर्ण नहीं है। सवाल ये कि उस समाज के लिए आपने क्या किया।
अच्छा, आपको लग रहा है जो ये बनाए हैं सब चमचे हैं ये?
आप नहीं, मैं तो काशीराम जी की किताब का जिक्र कर रहा हूँ। वो सवाल ये है कि आप शिक्षक भर्ती में तो ओबीसी के साथ बेईमानी करते हैं। अगर आपने ओबीसी के दो मुख्यमंत्री बना भी दिए और आपने लाखों ओबीसी के हक मार लिए, आपके राज्य में, आपके शासन में, केंद्र में भी और हर प्रदेश में जहां जहां बीजेपी की सरकार है, आज ये हालत हो गई है कि हर भर्ती में ओबीसी की कट ऑफ जनरल से ऊपर जा रही है।
ठीक है सुधांशु जी, ठीक है, you may you may you made your point. ये जी जी
ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा इनकी आरक्षण विरोधी नीतियों के कारण हो रहा है, इनकी दलित पिछड़ा पीडीए विरोधी नीतियों के कारण हो रहा है। भारतीय जनता पार्टी मनुवादी पार्टी है, मनुस्मृति की समर्थक है, मनुवादी पार्टी है, हंड्रेड परसेंट मनुवादी पार्टी है।
ठीक, अभी भी आप बोलेंगे मनुवादी पार्टी है। नहीं, I think I I जी जी जी,
वो जो है किसी एक आदमी को उठा के बैठा देना और उससे अपने लिए काम कराए जाना
तो मतलब आपकी राय में मनु की सोच गलत थी,
पूर्णतः गलत है।
मनु की सोच गलत।
मनुस्मृति तो एक बहुत गंदा ग्रंथ है, उसमें बहुत घटिया बातें लिखी हुई हैं।
अच्छा ठीक है,
ऐसे ग्रंथ को तो उठा के समुद्र में फेंक देना चाहिए, ऐसे ग्रंथ का तो नाम लेने की भी जरूरत नहीं है।
हाँ, और राम ओके सुधांशु त्रिवेदी,
आ, वैसे तो इन्होंने जिंदगी में पढ़ी नहीं होगी, मेरा एक दो बार इनसे सामना हो चुका है। ए भाई जरा मैं आपके कैमरामैन से कहूंगा जरा इस पे फोकस करिए। ये मान्यवर काशी राम पे बहुत बोल रहे थे, जरा मैं बताता हूं, फोकस करिए, अब मैं बताता हूं क्या हूं। भाटी साहब गंदा बंदा जो बोलना था बोल लिया, अब मैं बताता हूं। ये मान्यवर काशीराम का साइन किया हुआ लेटर है, मई थर्टी फर्स्ट उन्नीस सौ पंचानवे। वो क्या लिखते हैं? Due to continuing atrocities on scheduled caste and weaker sex, scheduled tribes and weaker sections of society in UP by Mulayam Singh Yadav government. In view of this, we are withdrawing support. बताओ भाई, मान्यवर काशीराम का साइन किया हुआ लेटर 31 मई उन्नीस सौ पंचानबे।
हाँ बताता हूँ, बता, हाँ बताता हूँ, जवाब देता हूँ, बताता हूँ, बताता हूँ।
अब सुनिए, अब पूरी बात, पूरी, अरे पूरी होने दीजिए।
पूरी पूरी बात।
उसके बाद अब इतने पे नहीं हुआ है महोदय, अब सुनिए उसके आगे फिर मायावती जी ने उसके बाद बयान दिया कि समाजवादी पार्टी के गुंडे, ये शब्द प्रयोग किया, हमारे दलित विधायकों को जाति सूचक शब्दों के साथ अपमान करके पकड़ पकड़ कर ले जा रहे थे। अब सुनिए, जब इनकी सरकार आई तो इन्होंने reservation in promotion of SC UP में खत्म किया, और जो खत्म किया वो रेट्रोस्पेक्टिव किया, तो हजारों शेड्यूल कास्ट जो प्रमोट हो गए थे वो डिमोट कर दिए गए। और उसके बाद वो दौर आया 2007 में, जब दलितों की पार्टी ने नारा दिया उत्तर प्रदेश में कि चढ़ गुंडन की छाती पर मोहर लगाओ हाथी पर, ये हमारा नारा नहीं था। अब भैया आप बोलने लगते हैं एससी एसटी के बारे में, तो
नहीं, मैं मैं जवाब देता हूँ, जवाब सुन
ठीक है
सूप बोले तो
लीजिए आप।
ठीक है ठीक है, राजकुमार भाटी राजकुमार भाटी
बोले और चलनी भी बोले जिनमें सौ सौ छेद।
चालीस सेकंड, राजकुमार भाटी चालीस second, then
इसलिए मैं कहना चाहता हूं, और
वैसे
Satish K Singh and Reena Gupta.
ये
वैसे सुधांशु जी ने जिस लहजे में मेरी बात कर, नहीं सुधांशु जी हो गया, कृपया मेरी भी सुन लें।
और
जिस लहजे में उत्तर देना शुरू किया उससे स्पष्ट हो गया कि वो बड़े नाराज हो गए, अपसेट हो गए, क्योंकि मैंने इनकी असलियत बता दी। आपने जो उदाहरण दिए हैं, क्या उनमें से कोई सा उदाहरण सुन तो लीजिए सर, मैंने तो आपको शांति से सुना है, मैंने तो बहुत प्यार से सुना आपको, मोहब्बत के साथ, मोहब्बत की दुकान चलने दीजिए।
असलियत मैंने बताई कागज के साथ। बोलिए बोलिए,
या क्या जो आपने तीन उदाहरण दिए इनमें से कोई सा उदाहरण भी भारतीय जनता पार्टी को सर्टिफिकेट देता है कि भारतीय जनता पार्टी जातिवादी पार्टी नहीं है, पिछड़ा विरोधी पार्टी नहीं है? भारतीय जनता पार्टी की सरकारों ने पिछड़ों के साथ अन्याय नहीं किया। जो राज, दो राजनीतिक पार्टियां एक ही जमीन पर चुनाव लड़ रही थी, उनके आपसी मतभेद को आप या आपसी टीका टिप्पणी को अपने लिए हथियार की तरह प्रयोग कर रहे हैं। आपने नीतीश कुमार जी के लिए क्या क्या कहा और नीतीश कुमार ने आपके लिए क्या क्या कहा, ये राजनीति में चलता रहता है मान्यवर। अब मैं व्यवस्था की बात कर रहा हूं, आपकी पार्टी लगातार पूरे देश में पिछड़े दलित अल्पसंख्यक समाज के साथ अन्याय कर रही है, उन्हें फर्जी मुठभेड़ों में मार रही है, उनके खिलाफ झूठे मुकदमे दर्ज करा रही है, उन्हें नौकरियों से वंचित कर रही है, उनके सम्मान को ठेस पहुंचा रही है।
जी जी, लेकिन देखिए ये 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 अब अब अपना ये पूरी यूपी सेंट्रिक चर्चा हो रही है, लेकिन ये देखिए इसमें इसमें आप जी जी ए, एक लाइन एक लाइन एक लाइन.
एक लाइन, एक लाइन बोलना पड़ेगा अमीश जी, एक लाइन बस, बस एक लाइन। एक भाटी जी, मैंने तीन फैक्ट बोले थे, आपने बगैर फैक्ट के बोला, फिर बताना चाहता हूं इन्होंने सर्टिफिकेट क्या दिया। मायावती जी की जान बचाने हमारे उस समय के तत्कालीन भाजपा के नेता ब्रह्मदत्त द्विवेदी जी गए और मायावती जी ने ऐलानिया कहा यह मेरा भाई है, और उन्नीस सौ पंचानबे के रक्षाबंधन में उनसे राखी बंधवाई, यह था सर्टिफिकेट। फिर मैं भाटी जी कहता हूं, बुरी इसलिए लगती है जब आप जैसे संभ्रांत लोग जो सभ्यता से डिबेट करते हैं आम समाजवादी पार्टी के मुकाबले पर, इतना झूठ नहीं बोलना चाहिए। फैक्ट पे फैक्ट गिना रहा हूं, काशीराम
मैंने कौन सा झूठ बोला है,
Okay you made your point okay.
का साइन किया हुआ लेटर दिखा रहा हूं, और उसके बाद ऐसा
कौन, कौन सा झूठ बोला है ये और
देखिए
बोल रहा
बता दें।
आप दोनों आप आप दोनों मेरे लिए आ, आ, महत्वपूर्ण मेहमान है।
आपने कहा ना कि हमने झूठ बोला।
जी, लेकिन लेकिन मैं फिर पॉइंट के ऊपर आता हूं। कांग्रेस के साथ ये जो खेल हुआ है, इसके बाद आम आदमी पार्टी भी बहुत सारे सवाल पूछ रही है। सतीश जी, मैं आपको मौका दूंगा, लेकिन पहले रीना गुप्ता के पास चला तो रीना गुप्ता, क्यों कांग्रेस को आप लोग एडवाइस दे रहे हैं, लेकिन कांग्रेस कह रही है कि आपकी खुद हरियाणा में हैसियत क्या थी, हमारे बलबूते तो खड़े हुए।
अमीश भाई, मैं आपके सवाल का जवाब दूंगी, पर अभी सुधांशु जी बहुत हिस्ट्री में जा रहे थे। बहुत आदत है भारतीय जनता पार्टी की बात बात पे मुगल और नेहरू जी तक जाने की, लेकिन अभी रिसेंट दो एग्जाम्पल मैं दूंगी, उससे क्लियर हो जाएगा कि भारतीय जनता पार्टी से भारतीय जनता पार्टी दलित विरोधी, आदिवासी विरोधी पार्टी है।
मुगल नेहरू जी का तो नाम ही नहीं लिया।
देखिए, जब नई पार्लियामेंट का उद्घाटन हुआ तो इन्होंने मुर्मू जी को नहीं बुलाया, जब राम मंदिर का उद्घाटन हुआ तब भी उनको नहीं बुलाया, राम मंदिर का शिलान्यास हुआ तब भी इन्होंने रामनाथ कोविंद जी को नहीं बुलाया। इनके नेताओं ने आदिवासी बच्चों के ऊपर पेशाब करते हुए पाए गए।
चलिए, ये विषय तो हम कई बार रीना गुप्ता डिस्कस कर चुके हैं।
तो इनकी मानसिकता, इनकी मानसिकता दलित विरोधी है अमीश भाई।
कांग्रेस ने सीटों में आपको नहीं बुलाया, आपने बोला अगर हम अब दिल्ली का चुनाव लड़ेंगे तो हम कांग्रेस को नहीं बुलाएंगे। इसमें नई बात क्या कही? पिछला चुनाव भी अब कांग्रेस के बिना ही लड़े थे, वो तो अभी पीछे आपने एक अलायंस करा था, वो आपके अलायंस में आपको लाभ ही नहीं हुआ। उससे पहले भी आपने कांग्रेस की मदद से सरकार बनाई थी। आप और कांग्रेस तो एक टीम है, कभी एक साथ तो कभी अलग।